Hi guys, तो आप सभी को पता है कि General Test एक ऐसा पेपर है CUET का जो किसी ने भी अपने क्लास ट्वेल्थ में नहीं पढ़ा होता है। आप सभी अपने लैंग्वेज, इनफैक्ट डोमेन के पेपर सब ट्वेल्थ में अच्छे से पढ़ के आके अपना CUET देते हो, बट General Test आपके बचपन से लेके आपकी ट्वेल्थ तक की सारी नॉलेज आपसे टेस्ट करवाता है। That is why the name is General Test. In fact आप सभी को तो उसका प्रॉपर Syllabus भी नहीं पता कि किधर से क्वेश्चन आएंगे, किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे, क्या वेटेज रहेगा, क्या नहीं रहेगा। तो वो सारी चीजें मैं आपको आज इस एक वीडियो में सब कुछ क्लियर कर दूंगी, क्योंकि आपको भी पता है कि General Test बहुत सारे कोर्सेज है जो आप लोग टारगेट कर रहे होगे, उसमें वो कंपलसरी है। तो आपको ऐसे ना वैसे करके पढ़ना तो General Test के लिए पड़ेगा ही। वो सभी मैं आपको आज की वीडियो में अच्छे से क्लियर कर दूंगी, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, ठीक है। Kindly subscribe to my channel, मैं बहुत ज्यादा इंफॉर्मेटिव वीडियोस डालती हूँ रिलेटेड टू CUET, बोर्ड्स के बारे में भी मैं सब अपने चैनल पे अच्छे से डालती हूँ। तो kindly subscribe to my channel, like this video right now and let's get started with the video. अगर आपने General Test दे दिया ना तो आपके बहुत सारी यूनिवर्सिटीज और उनमें बहुत सारे कोर्सेज के ऑप्शन आपके ओपन हो जाते हैं। That means अगर आपने एक General Test दिया तो आपके पास जो कॉम्बिनेशन बन जाती है ना वो एक्स्ट्रा बन जाती है। तो at the end of the day आपका ड्रीम कॉलेज और आपकी ड्रीम university में ड्रीम कोर्स मिलना ज्यादा इजी हो जाता है, ठीक है। इसीलिए आई वुड सजेस्ट कि even if you are preparing for some ऐसा कोर्स जिसमें General Test नहीं लगना है, still you should definitely give it. Now without further ado let me tell you, General Test के होते हैं चार हिस्से, ठीक है। That means कि General Test एक बहुत ब्रॉड कॉन्सेप्ट है, उसके अंदर चार टाइप होते हैं, ठीक है। अब उन पर्टिकुलर टाइप में भी अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, वो सब मैं अच्छे से डिटेल में आपको बताऊंगी, ठीक है। सबसे पहला होता है आपका लॉजिकल रीजनिंग, ठीक है। दूसरा होता है आपका क्वांटिटेटिव एबिलिटी, तीसरा होता है आपका करंट अफेयर्स और चौथा होता है आपका जनरल नॉलेज, ठीक है। मोस्टली लोग ना General Test को कंफ्यूज कर देते हैं जनरल नॉलेज से कि लाइक उसमें आपसे जनरल नॉलेज से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। It's not like that. General knowledge is a part, बाकी के तीन पार्ट्स भी हैं General Test के अंदर, ठीक है। So don't get confuse about that. सबसे पहला जैसे कि मैंने आपको बताया था इज द लॉजिकल रीजनिंग, ठीक है। This is very simple to be very honest. ये ना क्वांटिटेटिव एबिलिटी के कंपैरिजन में बहुत ज्यादा इजी होता है। इसमें ना आपका थोड़ा सा लॉजिक लॉजिक बहुत ज्यादा यूज होता है, ठीक है। यहाँ पे आपको मतलब दिमाग से सोल्यूशन निकालना होता है। इट्स नॉट लाइक कि आपको कोई फॉर्मूला पुट इन करना है या कुछ ऐसे करना है वैसे करना है। इसमें आपने बस लॉजिक लगाना है कि अच्छा इसका आंसर ऐसे होगा, बस ये आपकी आईक्यू टेस्ट करता है, ठीक है। सो मैं आपको एक बार अच्छे से बता देती हूँ कि इसमें क्या होगा। I have prepared a list proper अच्छे से, ठीक है। सो बेसिकली लॉजिकल रीजनिंग में कैलेंडर से रिलेटेड क्वेश्चंस आ गए, ब्लड रिलेशन आ गया कि ये इसका चाचा है, ये इसकी बहन है, वो उसकी you know sister है, या मतलब ऐसे समथिंग लाइक दैट आता है, तो ये उसका कौन लगा, तो ऐसे टाइप के जो ब्लड, ब्लड रिलेशन के क्वेश्चंस होते हैं वो हो गया, ठीक है। जो ऐसे वो नहीं होते ऑर्डर वाले क्वेश्चंस की, देखो जैसे पहले वन है, फिर थ्री है, फिर फाइव है, फिर डैश है, तो क्या आएगा, सेवन आएगा, तो ऐसे टाइप के क्वेश्चंस हो गए, ठीक है। सिंबल्स वाले क्वेश्चंस हो गए कि ए को हमने डॉट सिंबल दे रखा है, बी को हमने ट्रायंगल सिंबल दे रखा है, तो ये वर्ड क्या बना, तो ऐसे टाइप के मतलब लाइक इट्स बहुत सिंपल, जो हम ये फिफ्थ सिक्स क्लास में थोड़ा सा ऐसे आईक्यू के लिए मजे में करते थे ना क्वेश्चन सॉल्व, तो these kind of questions come in logical reasoning, ठीक है। अगर मैं आपको और बता दूं तो जैसे कोड नंबर होते हैं, ठीक है, कोड नंबर बहुत ज्यादा चलता है, और कैलेंडर से रिलेटेड क्वेश्चंस हो गए कि 2011 में, अ, मई 23 को कौन सा डे पड़ा था, ये वो ऐसे करके मतलब ऐसे टाइप के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। मिसिंग नंबर मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, तो ऐसे क्वेश्चन मतलब जो सिंपल हो, इजी रहता है, इनमें मार्क्स स्कोर करना इज वेरी वेरी इजी, ठीक है। तो आपको लॉजिकल रीजनिंग करने में बिल्कुल भी ऐसे दिक्कत नहीं होगी। थोड़ी सी दिक्कत जो आपको थोड़ा सा मैथ्स वाला एस्पेक्ट लगाना होता है वो होता है क्वांटिटेटिव एबिलिटी में, ठीक है। इसमें थोड़े से हाई लेवल के क्वेश्चंस वो जो हम एट्थ नाइन्थ और सेवेंथ वगैरह में पढ़ के आ रखे होते हैं ना, ट्राइंगल के कॉन्सेप्ट्स हो गए या फिर क्वाड्रिलेटरल के कॉन्सेप्ट्स हो गए, तो ये सभी पढ़ने होते हैं, ठीक है। जैसे कि परसेंटेज हो गया, रेशियो एंड प्रोपोर्शन हो गया, टाइम एंड वर्क, वो पाइप वाले क्वेश्चंस होते थे ना कि एक टैंक है, हमने इतनी स्पीड से पानी इसमें जा रहा है but there is a hole, तो इतनी स्पीड से इधर से लीक भी हो रहा है, तो वो प-, पूरा टैंक फुल होने में कितनी देर लगेगी, these type of questions also come, ठीक है। और, अ, मतलब डिस्टेंस से रिलेटेड क्वेश्चंस भी होते हैं, एक कार इतनी स्पीड से चल रही है, वहीं से एक बाइक इतनी स्पीड से चल रही है, इतने डिस्टेंस पे पहुँचने के लिए कौन पहले पहुंचेगा, कितना डिस्टेंस का मतलब कितना टाइम ड्यूरेशन लगेगा, ये सारे काइंड ऑफ क्वेश्चंस इसमें थोड़ा सा आपको मैथ्स के फॉर्मूले अप्लाई करने पड़ेंगे, वो सभी आते हैं क्वांटिटेटिव एबिलिटी के अंदर, ठीक है। और अगर मैं बताऊं तो इसमें प्रॉफिट और लॉस से रिलेटेड क्वेश्चंस भी आते हैं, रेशियो प्रोपोर्शन तो मैं ऑलरेडी बता ही चुकी हूँ। बाकी इसमें आपके प्रॉफिटेबिलिटी के रिलेटेड भी आएँगे, प्रोबेबिलिटी से रिलेटेड भी क्वेश्चंस आ जाते हैं, जो ट्वेल्थ में आप प्रोबेबिलिटी थोड़ा सा पढ़ते हैं बच्चे मैथ्स वाले, वो वाले टाइप के क्वेश्चंस भी आ सकते हैं, ठीक है। बट माइंड यू, अगर आपको क्वेश्चन नहीं आता है you can definitely definitely leave it, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग इज देयर, ऐसा नहीं है कि नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, अगर आपको नहीं आता है तो please don't try to attempt it. बाकी ट्रिग्नोमेट्री हो गया थोड़ा सा, और एच सी एफ, एल सी एम वगैरह जो हम बहुत बचपन में पढ़ते थे ना, उन सभी से रिलेटेड भी होता है। और एक होता है ना कि ये एक रिवर है, इतने पे फ्लो कर रहा है, मतलब रिवर का इतना फ्लो है, इसमें एक बोट जा रही है इतनी स्पीड से, इधर तक कैसे पहुंचेगी, ये वो ऐसे टाइप के क्वेश्चन जो स्ट्रीम और रिवर से रिलेटेड होते थे ना, बोट एंड ऑल, इन सभी के टाइप के क्वेश्चंस भी आपके क्वांटिटेटिव एबिलिटी में आते हैं। Now let's come to current affairs, ठीक है। यहाँ होती है सबसे ज्यादा गलतियाँ, यहाँ लगाते हैं बच्चे तुक्के, ठीक है। अब तुक्के लगाने का भी लोगों को नहीं आता है, रैंडमली उनको लग रहा है अच्छा इसका आंसर है ये मार्क कर देता हूँ, नहीं, यू हैव टू एलिमिनेट। देखो तुक्के लगाने का भी एक अलग तरीका है, उसके बारे में भी if you want to get a video I definitely definitely make it, ठीक है। आपको रैंडमली कुछ भी नहीं लगाना होता है, ठीक है।
अब करंट अफेयर में मोस्टली बच्चे बहुत गलतियां करके आते हैं और जो थोड़े समझदार बच्चे हैं वो क्वेश्चन करंट अफेयर के छोड़ के आते हैं, ठीक है। Like in fact in my paper I left बहुत सारे questions of the current affair because I was like negative marking से बेटर है कि I should not attempt these questions, ठीक है। सो लाइक करंट अफेयर में ना क्या आते हैं कि लाइक पिछले छह महीने से तो बिल्कुल ही आपको एकदम एक एक चीज पता होनी चाहिए, बट नॉट दैट पिछले एक साल पुरानी बात, पिछले दो साल पुरानी बात भी they'll consider as current affair. वही चीज है ना जो लास्ट हुई है, अगर कोई अवार्ड फंक्शन है जो पिछले से पिछले साल हुआ है, उसके बाद अब वो चार साल बाद होगा, बट वो पिछले से पिछले साल वाला लेटेस्ट है, ठीक है। तो उससे रिलेटेड भी I I hope I am making sense और आपको समझ आ रहा होगा, ठीक है। कुछ ऑर्डर पास हुआ है, कुछ लॉ पास हुआ है, कोई ऐसा होता है ना ये वाली धारा ये वाली धारा कुछ भी ऐसी पास हुई है, कोई भी Changes हुए हैं इसमें, you should definitely keep an eye on them, ठीक है। बहुत ज्यादा हेल्पफुल हो जाएगा आपके लिए ये वाली चीजें। बाकी बहुत सारे अवार्ड्स है, पद्मश्री किसको मिला, ये किसको मिला, वो किसको मिला, ये चीजें पूछी जाती हैं उसमें, टू बी वेरी ऑनेस्ट, ठीक है। सीधा सीधा आपसे पूछ लिया जाएगा। और आपको ये पता होना चाहिए कि हमारे देश के प्रेसिडेंट कौन है, वाइस प्रेसिडेंट कौन है। अगर आप लोगों को पता है ना कि हमारे देश के वाइस प्रेसिडेंट कौन है, ये बहुत रेयर लोगों को पता होता है, तो जरा मुझे कमेंट करके बताओ। I want to know who are the smart people in my community, ठीक है। तो मुझे जल्दी से कमेंट करके बताओ। And apart from that you should know थोड़ा बहुत कि लाइक स्पोर्ट्स के बारे में ना आपको सबसे ज्यादा पता होना चाहिए। जैसे कि अभी रिसेंटली हमारे कंट्री में वर्ल्ड कप हुआ था, तो उससे related they can ask anything. इस कौन मैन ऑफ द मैच बना, कौन ये बना, कौन मैन ऑफ द सीरीज बना, टूर्नामेंट बना, किसने कितनी बॉल में कितने ओवर मार, मतलब बहुत चीजें पूछ सकते हैं, ठीक है। और अपार्ट फ्रॉम दैट अभी तो हमारा कल ही अयोध्या में वो हुआ है राम मंदिर की स्थापना, तो उससे रिलेटेड भी हुआ दी you know authorities involve, ये वो बहुत सी चीजें पूछी जा सकती हैं, ठीक है। Last is the general knowledge. General knowledge is not current affairs. General knowledge is the static general knowledge, ठीक है। इतनी कंट्रीज हैं, इतनी कंट्रीज के ये ये स्टेट्स हैं, उन स्टेट्स का ये कैपिटल है, this is static. You won't say कि अच्छा दिल्ली एक यूनियन टेरिटरी है, ये करंट अफेयर है, नहीं, दिस इज जनरल नॉलेज, ठीक है। यू शुड नो कि क्या जनरल नॉलेज है, क्या करंट अफेयर्स है, ठीक है। Current affairs is the new news, general knowledge जो बहुत टाइम से चलते आ रहा है, मुगल हो गए और जो ये पूरा मुगल एम्परर है, एम्पायर था, ये पूरा हो गया, और जो पुरानी हिस्ट्री से रिलेटेड महात्मा गांधी ने ये किया था, वो किया था, these are not current affairs ना, of course these are general knowledge, ठीक है। So you should definitely have an eye on them as well. बाकी करेंसी, करेंसी के बारे में इतने क्वेश्चंस आते हैं ना, मेरे खुद सेट में कम से कम पांच क्वेश्चंस करेंसी से रिलेटेड थे, ठीक है, कम से कम पांच क्वेश्चंस तो बड़े प्यार से थे। इस कंट्री की ये करेंसी है, सबसे पावरफुल कौन सी करेंसी है, you should definitely know that. If you know this answer again comment down below, ठीक है। ऐसी चीजें मतलब बहुत सारी चीजें होती है, कौन कौन से रिजर्व्स हैं, कौन कौन से नेशनल पार्क्स हैं हमारे इंडिया में, या फिर मतलब इस पर्टिकुलर नेशनल पार्क में कौन सा एनिमल है जो फेमस है, जैसे Corbett national park is famous for tigers, ठीक है। तो ऐसे ही सॉर्ट ऑफ आपको नॉलेज होनी चाहिए। बाकी आपको जैसे रिवर्स हो गई और ये क्या कहते हैं माउंटेन्स वगैरह हो गया, रेंजेस हो गए, इन सभी चीजों के बारे में भी पता होना चाहिए। कौन सा नेशनल हॉलिडे है, इस दिन क्या मनाया जाता है, वो किस दिन मनाया जाता है, मतलब ये चीजें ना आपको पता होनी चाहिए। And the full form, full form वाले क्वेश्चंस भी आते हैं, इसकी क्या फुल फॉर्म है, उसकी क्या फुल फॉर्म है, नॉट द टेक्स्ट वाले की मैं आपसे बोल रही हूँ एल ओ एल की फुल फॉर्म बताऊं, नहीं ऐसा नहीं। सब बिग कंपनीज हो गया या फिर मतलब ऐसे टाइप के आते हैं, जैसे कि अगर आपसे पूछ लिया कि आप जल्दी से बता दो एसबीआई की क्या है, दिस इज वेरी सिंपल, ठीक है। एसबीआई तो मैंने बहुत ही सिंपल बोल दिया, बट ऐसे टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, आपसे फुल फॉर्म पूछी जाती हैं, ठीक है। आ, तो इससे आपने इन सभी चीजों का भी ध्यान रखना है। इट्स जस्ट कि आपका दिमाग, पूरा दिमाग टेस्ट किया जाता है अच्छे से निचोड़ के कि इंसान को आता है या नहीं आता है। And again I would at the last say कि प्लीज आपको डेफिनेटली देना चाहिए General Test. काफी सारे ऑप्शंस आपके खुल जाएंगे और आपका कुछ नहीं जा रहा है General Test देने में। इसके लिए आपको एकदम अलग से भी कुछ प्रिपेयर नहीं करना है, just need to practice a lot of questions, that is. और पता है ये क्वेश्चंस ऐसे होते हैं ना कि मजा आता है यार, मुझे तो बहुत मजा आता था, इतनी इतनी मोटी मोटी बुक्स आती थी एनटीएससी वगैरह की, I used to solve them बचपन से। I had 98.75 परसेंटाइल, ठीक है। So if you want to know my tips and tricks as well general test के, so you should definitely ask it in the comment section and I will tell you कि पढ़ना कैसे है, ठीक है। क्योंकि अगर आपको कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स चाहिए हो तो जरा मुझे कमेंट ही करा करो, क्योंकि मैं कमेंट पढ़ती हूँ, अगर स्पैम दिखता है मुझे मैं अगले ही दिन वीडियो बना देती हूँ, ठीक है। ये चीज आप सभी को भी पता है, इससे जल्दी से जाओ comment down below something cute cute and जो मैंने क्वेश्चंस पूछे थे उनके आंसर्स लिखो, और if you want any other video and apart from that like this video right now, अगर लाइक करोगे तो आपको ऐसे ही बहुत बढ़िया बढ़िया रिकमेंडेशंस आएंगी, and subscribe to my channel for बहुत ही ज्यादा important updates, bell icon press कर देना so that you don't miss out anything, and I will see in the next video. Alright, bye, all the best.